जय हिंद एवरीवन। आज के इस वीडियो में हम आप सभी को यह बताने वाले हैं कि अगर आप सभी BSF Tradesman नई भर्ती 2024 का आप सभी इंतजार कर रहे हैं तो आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है और सारी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आप सभी को विस्तार से बताने वाले हैं। क्लियर कट आप सभी को बताने वाले हैं कि आखिर BSF Tradesman की जो बताई जा रही थी कि यहाँ पे शॉर्ट नोटिस जारी कर दिया गया है। अगर वैकेंसी की बात करें तो 2140 पदों पर नई भर्ती का फुल notification आ रहा है और 2140 पोस्ट आ रहा है। इसके लिए एक शॉर्ट नोटिस जारी किया गया था जो कि काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इसको लेकर मेरे बहुत सारे भाई यूट्यूबर वीडियो बनाए थे और मेरे बहुत सारे भाई ये भी सोच रहे हैं कि आखिर अगर ये भर्ती आ जाती है तो हमारा अब की बार सरकारी नौकरी और साथ ही देश सेवा करने का जो मौका है हमें मिल जाएगा। लेकिन अब बड़ा मुद्दा ये उठता है कि क्या ये भर्ती आ रही है या फिर फेक ही वायरल हो गया था। ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। अगर ये भर्ती आ रही है तो इसका अप्लाई आप सभी किस दिन से बीएसएफ की साइट से कर सकते हैं, ये जानकारी आज के इस वीडियो में हम आप सभी को देने वाले हैं। तो चलिए मेरे दोस्त वीडियो शुरू करते बिना देरी किए हुए, क्योंकि मेरे बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो कि परेशान हो रहे होंगे कि आखिर BSF Tradesman की जॉब है आखिर आ क्यों नहीं रही है, क्योंकि ये भी एक हाईलाइट जॉब बन चुकी है। जिस प्रकार से एसएससी जीडी एक जॉब है जो कि हर साल आपको देखने को मिल रहा है, उसी प्रकार BSF Tradesman की भी जॉब आप सभी को हर साल देखने को मिल रहा है। यह जॉब भी एक हाईलाइट जॉब हो चुका है और हर बच्चा इस भर्ती के लिए भी फॉर्म को अप्लाई करता है, क्योंकि यह भी एक गवर्नमेंट जॉब है और बीएसएफ में जाने का मौका हर किसी को नहीं मिलता। सबसे बड़ी बात यह है कि अगर आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो इसमें सिर्फ और सिर्फ 10th पास होना जरूरी है। अगर आप सभी 10वीं पास हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया में, मतलब पूरे भारत से आप सभी किसी भी राज्य से हैं, अगर आप 10वीं पास हैं तो आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। लेकिन यहाँ पर बड़ा मुद्दा ये उठता है कि आखिर ट्रेडमैन की जॉब है तो बहुत सारे मल्टीपल ट्रेड यहाँ पे निकल के आएंगे। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे कॉबलर हो गया, बार्बर हो गया और इसी प्रकार से यहाँ पे कुक हो गया, ऐसे इसी प्रकार के मल्टीपल पोस्ट यहाँ पे आएंगे, ठीक है। और डिफरेंट डिफरेंट पोस्टों पे यहाँ पे अलग अलग वैकेंसी भी आप सबको देखने को मिलने वाली है। टोटल vacancy 2140 पोस्टों पर रहने वाली है। 417 vacancy सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर फीमेल के लिए रहेगी और बाकी vacancy जो है वो मेल के लिए यहाँ पे रहने वाली है। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ 10th पास है तो आप सभी फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप जिस भी ट्रेड के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं उस ट्रेड का अगर आपके पास 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप सभी सिंपली BSF Tradesman के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। जैसे सिंपली अगर मान लेते हैं कि आप सभी कॉबलर के लिए फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो आप 10वीं पास हैं, प्लस में आपके पास कॉबलर का 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। अब आप सभी बोलेंगे सर्टिफिकेट कहाँ से बनेगा। आप सभी अपने सिटी में जाकर, अपने मार्केट में जाकर कहीं से आप सभी पता करिए तो आपको जानकारी जरूर मिलेगी। जैसे मान लेते हैं स्वीपर हो गया, स्वीपर सर्टिफिकेट कहाँ बनेगा। आप सभी किसी भी कॉलेज या स्कूल में जाकर वहाँ संपर्क करके आप सभी वहीं से बनवा सकते हो 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट।
अब की बार बता दें कि अब की जो आपका BSF tradesman का फॉर्म अप्लाई होगा उसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी अपलोड होगा, ठीक है। अप्लाई के साथ में ही आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी अब की बार अपलोड होगा, ये बात यहाँ पे सत्य है। और मेरे बहुत सारे भाई बोल रहे थे कि N S Q F level first का सर्टिफिकेट लगेगा या फिर नहीं लगेगा। तो आप सभी को बता दें कि इस बार N S Q F level first का जो सर्टिफिकेट है वो चांस यही बन रहा है कि ना लगाया जाए। क्यों बन रहा है आपको बता दें, N S Q F level first का जो सर्टिफिकेट है इसको लेकर पिछली बार जो भर्ती आई हुई थी इक्कीस सौ अट्ठावन पोस्टों पर 2023 में, उसमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे झंझट हो गया था और यहाँ तक कि ये भर्ती जो है वो कोर्ट में भी चली गई थी इसी को लेकर। तो हो सकता है अब की बार यहाँ पर N S Q F level का जो माजरा है उसे ख़त्म ही कर दे विभाग, ठीक है। फिलहाल फुल notification आएगा, उसमें क्या कुछ लिखा रहेगा आपको सारी जानकारी उस वक्त मिल जाएगी। लेकिन अब हम बात कर लेते हैं इस वीडियो में कि आखिर क्या भर्ती आ रही है। तो मेरे भाई आपको बता दें भर्ती यहाँ पे 101% आ रही है, क्योंकि अगर बात करें हिंदुस्तान पत्रिका में छापा गया था, बाकायदे अच्छे से लिखा गया था कि बीएसएफ निकाल दिया है 2140 पदों पर मेल और फीमेल के लिए वैकेंसी। जो बच्चे इच्छुक हैं वो बच्चे बीएसएफ में फॉर्म अप्लाई करके और ट्रेडमैन का जॉब कर सकते हैं। वहाँ पे सारी चीज़ें बताई गई थी। तो इसलिए मैं आप सबको कहना चाहता हूँ कि भर्ती आ रही है, आप सभी यहाँ पर एक काम करिए, सिर्फ और सिर्फ अपनी तैयारी जो है बरकरार बनाए रखिए। सबसे पहले आप सभी का इस भर्ती में एग्जाम होगा, एग्जाम के बाद आप सभी का फिजिकल होगा, फिजिकल के बाद आप सभी का मेडिकल, ट्रेड टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है। और लास्ट में जो आपका सिलेक्शन होगा वो रिटर्न एग्जाम में आप जो नंबर पाए रहेंगे उसी के बेसिस पर एक फाइनल में कट ऑफ बनाई जाएगी, उस कट ऑफ के बेसिस पर आप सबको यहाँ पे सिलेक्शन दिया जाएगा। ये यहाँ पे Selection Process रहने वाला है। तो अगर आप भी बीएसएफ में जाने के इच्छुक हैं तो फटाफट अपनी तैयारी जो है शुरू कर दीजिए। अगर हम सिलेबस की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले आप सभी से जीके और जीएस पूछा जाएगा जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा 25 नंबर का। आप सभी से मैथ पूछा जाएगा जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा 25 नंबर का। आप सभी से रीजनिंग पूछी जाएगी जो कि 25 क्वेश्चन रहेगा 25 नंबर का। और हिंदी और एंड इंग्लिश अगर बात करें यहाँ पर तो इसमें अगर बात करें तो ये मल्टीपल है, ठीक है, चाहे हिंदी करिए चाहे इंग्लिश करिए, दोनों में से आपको यहाँ पे एक करना जरूरी है, ठीक है। अगर आप हिंदी करते हैं तो भी 25 क्वेश्चन आएगा 25 नंबर का, अगर आप इंग्लिश करते हैं तो भी 25 क्वेश्चन आएगा 25 नंबर का। अगर हम नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर तो आप टोटल 100 नंबर का आपका पेपर होने वाला है, 100 क्वेश्चन आप सभी से पूछा जाएगा। एग्जाम में निगेटिव मार्किंग बिल्कुल नहीं है। 120 मिनट का आप सभी को एग्जाम में समय मिलेगा। अगर बात करें सिंपली तो 2 घंटे का आपको एग्जाम में समय मिलने वाला है। अगर आप एग्जाम क्लियर करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे 85 प्लस नंबर लेकर आना पड़ेगा, तो आपको बीएसएफ में जाने से कोई रोक नहीं सकता, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। जैसा आप सभी एग्जाम क्लियर करेंगे फिर आप सभी का यहाँ पे रनिंग होगा। रनिंग की बात करें, अगर आप male candidate हैं तो आपकी हाइट यहाँ पे 165 सेंटीमीटर होनी चाहिए। आपकी जो रनिंग है वो 5 किलोमीटर करवाई जाएगी जो कि 24 मिनट के अंदर आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा। अगर हम चेस्ट की बात करें तो 78 आपका नॉर्मल चेस्ट यहाँ पे होना चाहिए, फुलाने के बाद सभी का यहाँ पे 83 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए। 5 सेंटीमीटर चेस्ट यहाँ पे फूलना बिल्कुल अनिवार्य है। बस यही आपके फिजिकल में होगा। अगर हम फीमेल की बात कर लें तो फीमेल का यहाँ पे 1600 मीटर रनिंग होगा जो कि 8 मिनट 30 सेकंड के अंदर क्वालिफाई करना होगा। फीमेल की जो हाइट रहेगी वो रहेगी 155 सेंटीमीटर। फीमेल की हाइट 155 सेंटीमीटर रहने वाली है। अगर आपकी इतनी हाइट है तो आप भी यहाँ पे अप्लाई कर सकती हैं। उसके बाद जैसे सारी चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी, उसके बाद फीमेल का जो यहाँ पे होने वाला है वेट, फीमेल का यहाँ पे वेट भी मापा जाएगा जो कि मिनिमम 40 किलोग्राम है और ओवर वेट कितना भी हो चल जाएगा। उसी प्रकार से मेल का भी यहाँ पे वेट मापा जाता है, मिनिमम 50 केजी, बात करें 50 किलोग्राम से कम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा कितना भी हो चल जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। जैसे आप सभी से क्वालिफाई कर लेंगे, फिर आप सभी का नेक्स्ट टाइम एडमिट कार्ड जारी होगा जो कि आपका ट्रेड टेस्ट मेडिकल होगा। अगर हम बात करें तो आपका ट्रेड टेस्ट जो होगा, आप जिस भी ट्रेड के लिए फॉर्म को अप्लाई किए रहेंगे उसी ट्रेड से आपसे कुछ क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाएंगे, आपको वो क्वेश्चन जो है बताना पड़ेगा और आप सभी यहाँ पे अपना ट्रेड टेस्ट भी क्वालिफाई कर पाएंगे। उसके बाद आपका मेडिकल होगा, फिर आपका यहाँ पे डीबी हो जाएगा। सिंपल से आप सभी यहाँ पर बीएसएफ में जॉब पा सकते हैं, यही पूरा Selection Process रहने वाला है। अब बात यहाँ पर आती है अप्लाई कब से होगा। तो आप सभी को जानकारी के लिए बता दें कि अप्लाई जो है वो फरवरी के फर्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएगा। इसको लेकर आप परेशान मत होइए, जैसे ही एम्प्लॉयमेंट न्यूज में इसका फुल notification जारी होता है उसके 30 दिनों तक आप सभी इस भर्ती में फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। तो इसलिए फरवरी के फर्स्ट वीक में ही आप सभी का अप्लाई यहाँ पे शुरू हो जाएगा। फुल notification भी आप सबको देखने को मिल जाएगा। बाकी जैसे जो कुछ होगा मैं आपको आगे आने वाले समय में जानकारी प्रोवाइड कराता रहूँगा, ठीक है। तो चलिए मेरे दोस्त, आज की वीडियो हमारी यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना, जो भी अभी भी यहाँ पे बीएसएफ में जाने के इच्छुक हैं उन सभी के पास <clears throat> video जो है ये शेयर कर देना, ठीक है। तो मिलता हूँ सभी से नेक्स्ट वीडियो में एक शानदार अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद।